दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Margdarshan For Civil Services में। मैं अनुराग चौधरी। दोस्तों आज की वीडियो में हम देखेंगे UPPCS MAINS सामान्य अध्ययन के तृतीय प्रश्न पत्र जो है अर्थव्यवस्था, विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी एवं आंतरिक सुरक्षा। इसमें से अर्थव्यवस्था से संबंधित प्रश्न कि भारत में आर्थिक नियोजन के उद्देश्य क्या हैं और उसकी उपलब्धियां क्या हैं। दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं कि UPPCS MAINS में अब सामान्य अध्ययन के चार प्रश्न पत्र होंगे। प्रत्येक प्रश्न पत्र में 20 प्रश्न होंगे, जिनमें 10 प्रश्नों के उत्तर आपको 125 शब्दों में देने हैं और 10 प्रश्नों के उत्तर 200 शब्दों में देने हैं। तो एक तरह से देखा जाए तो ये जो दो प्रकार के प्रश्न हैं, 125 शब्द और 200 शब्द, इसको तैयार करने के लिए आपको लेखन की आवश्यकता है, लेखन अभ्यास की ज़रूरत है और शब्द सीमा को ध्यान में रखते हुए आप लेखन अभ्यास कर सकते हैं। उस हिसाब से हम प्रश्नों को देखेंगे ताकि शब्द सीमा के अनुसार हम उत्तर दे सकें। तो आइए शुरू करते हैं आज का प्रश्न कि भारत में आर्थिक नियोजन के उद्देश्य क्या हैं और इसकी उपलब्धियां क्या हैं। तो आइए देखते हैं। भारत में आर्थिक नियोजन के उद्देश्य और उपलब्धियां। नियोजन यानी कि Planning. Planning का सामान्य अर्थ होता है कार्यों को प्राथमिकता अनुसार क्रमबद्ध करके पूरा करना। कोई भी कार्य उसको प्राथमिकता के अनुसार क्रमबद्ध रूप से पूरा करना Planning कहलाता है। अब आर्थिक नियोजन क्या है? तो आर्थिक नियोजन से अभिप्राय होता है कि आर्थिक नियोजन एक उद्देश्यपूर्ण और सावधानी से पूरी की जाने वाली प्रक्रिया है जिससे निर्धारित लक्ष्य को पूरा करने के लिए उपलब्ध संसाधनों का बेहतर ढंग से उपयोग किया जा सके। तो देखा जाए तो आर्थिक नियोजन से अभिप्राय वह है कि एक निर्धारित अवधि में संसाधनों का बेहतर उपयोग करके विभिन्न क्षेत्रों, विशेषकर अर्थव्यवस्था के क्षेत्र में आर्थिक लक्ष्यों की प्राप्ति करना। इसको हम इस ढंग से भी देख सकते हैं कि आर्थिक नियोजन एक उद्देश्यपूर्ण और सावधानी से निष्पादित की जाने वाली प्रक्रिया है जिसमें निर्धारित लक्ष्यों को पूरा करने के लिए उपलब्ध संसाधनों का बेहतर ढंग से प्रयोग किया जाता है। आर्थिक नियोजन सावधानी से इसलिए पूरी की जाती है क्योंकि जो हमारे संसाधन हैं उसी के अनुसार हमारी Planning की जाए कि हमारे संसाधनों का बेहतर ढंग से उपयोग किया जा सके और उसका लाभ सामान्य जनता तक उपलब्ध कराया जा सके।
तो भारत में आर्थिक नियोजन के प्रारंभ के संबंध में आइए देख लेते हैं। स्वतंत्रता के समय भारत में गरीबी, बेरोजगारी, अल्प रोजगार, अशिक्षा, अकुशल श्रम, गतिहीन कृषि, अर्धसामंती व्यवस्था, उद्योगों का अल्प विकास, अपर्याप्त आधारभूत संरचना जैसी समस्याएं थीं। जब भारत स्वतंत्र हुआ था तो उस समय ये काफ़ी ज़्यादा समस्याएं थीं भारत में, और इन समस्याओं के उन्मूलन के लिए बृहद प्रयासों की आवश्यकता थी। तो नियोजन का उद्देश्य या नियोजन का प्रारंभ भारत में इसी आधार पर हुआ कि स्वतंत्रता के पश्चात जो भारत में व्याप्त समस्याएं थीं, अशिक्षा, बेरोजगारी, गरीबी और अकुशल श्रमिक, इन सब के समाधान के लिए आर्थिक नियोजन का प्रारंभ किया गया। वैश्विक स्तर पे उस समय दो विचारधाराएं प्रचलित थीं। वैश्विक स्तर पे दो आर्थिक विचारधाराएं थीं, जिसमें एक सोवियत संघ की विचारधारा थी समाजवादी विचारधारा, और अमेरिका आदि पूंजीवादी देशों की विचारधारा पूंजीवाद थी। भारत ने सोवियत संघ के प्लानिंग को पूंजीवादी लोकतांत्रिक मूल्यों के साथ समायोजित किया और इसी आधार पर आर्थिक सामाजिक विकास का मार्ग चुना। भारत ने एक तरह से समाजवाद के प्लानिंग को अपने साथ लिया और पूंजीवादी लोकतांत्रिक मूल्यों को समा समायोजित किया एक साथ, और अपने सामाजिक आर्थिक विकास के लिए लोकतांत्रिक पूंजीवाद व्यवस्था को अपनाया। लोकतांत्रिक पूंजीवादी व्यवस्था के कौन-कौन से लक्षण हैं उसको भारत में अपनाया गया प्लानिंग के लिए। तो भारत में आर्थिक नियोजन के उद्देश्य क्या-क्या हो हैं उसको आइए देख लेते हैं। भारत में आर्थिक नियोजन के लक्ष्य और उद्देश्य संविधान में वर्णित जो राज्य के नीति निर्देशक तत्व हैं उनके आधार पे निर्धारित किए गए। भारत में जो प्लानिंग के लक्ष्य थे और उद्देश्य थे, संविधान में जो राज्य के नीति निर्देशक तत्व हैं उन्हीं के आधार पे निर्मित किए गए। अपने यहाँ जो अर्थव्यवस्था है वो मिश्रित अर्थव्यवस्था है, जिसमें सार्वजनिक और निजी क्षेत्र को एक दूसरे का पूरक माना गया और सार्वजनिक और निजी क्षेत्रों की सहभागिता पे बल दिया गया। कुछ बड़े उद्यमों को सार्वजनिक क्षेत्र में रखा गया और साथ ही साथ निजी क्षेत्र को भी बढ़ावा दिया गया। और जो प्लानिंग की प्रक्रिया है यह ऐसे तो दीर्घकालिक लक्ष्यों को लेकर चलती है, लेकिन इसके कई अल्पकालिक लक्ष्य भी हैं। प्लानिंग की प्रक्रिया के कई दीर्घकालीन लक्ष्य और उद्देश्य हैं और अल्पकालीन उद्देश्यों का समावेश विभिन्न योजनाओं में हुआ है।
तो भारत में आर्थिक विकास के लिए जो आर्थिक प्लानिंग की गई उसके प्रमुख दीर्घकालिक लक्ष्य कौन-कौन से हैं, आइए देख लेते हैं। दीर्घकालिक लक्ष्य भारत में जो प्लानिंग है उसके दीर्घकालिक लक्ष्य इस प्रकार से हैं। पहला है आर्थिक समृद्धि की प्राप्ति करना। आर्थिक समृद्धि और आर्थिक विकास, इस पे हम आगे देखेंगे। आप अभी इसको पॉइंट में तैयार कर लीजिए कि किस तरह से आपको इस प्रश्न का उत्तर लिखना है। आर्थिक समृद्धि की प्राप्ति करना। दूसरा है आत्मनिर्भरता हासिल करना। तीसरा लक्ष्य है बेरोजगारी का उन्मूलन। और चौथा है गरीबी और आय की असमानता में कमी लाना। पांचवा है रोजगार सृजन करना। छठा शोषण एवं भयमुक्त समाज की स्थापना करना। और सातवां है आधुनिकीकरण लाना। आठवां देश में एकता और अखंडता पर आधारित विकास करना। तो इस प्रकार ये हमारे जो अल्पकालिक उद्देश्य और दीर्घकालिक उद्देश्य थे, तो भारत में आर्थिक आयोजना के ये दीर्घकालिक उद्देश्य थे। इस प्रकार देखा जाए तो भारत में जो पंचवर्षीय योजनाएं बनाई गई प्लानिंग के लिए, आर्थिक नियोजन के लिए भारत में पंचवर्षीय योजनाओं का शुरुआत किया गया। तो इन पंचवर्षीय योजनाओं को के उद्देश्य जो थे वो सभी पंचवर्षीय योजनाओं के उद्देश्य और लक्ष्य एक प्रकार से नहीं थे। एक तरह से देखा जाए तो आरंभिक योजनाओं में आर्थिक समृद्धि पर विशेष ध्यान दिया गया। इसमें एक प्रकार से देखा गया कि किस तरह से भारत के लोगों की प्रति व्यक्ति आय बढ़ेगी और थोड़ा सा श्रम और कृषि पे विशेष ध्यान दिया गया। तो आरंभिक योजनाओं में आर्थिक समृद्धि यानी कि इकोनॉमिक ग्रोथ पे विशेष बल दिया गया था, जबकि बाद की योजनाओं में आत्मनिर्भरता, पूर्ण रोजगार, गरीबी निवारण और सतत विकास व समावेशी विकास पर बल दिया गया था। तो भारत में जो प्लानिंग कमीशन था, योजना आयोग, उसी के आधार पे पंचवर्षीय योजनाएं अपने यहाँ तैयार की जाती थीं। प्रारंभिक योजनाएं आर्थिक समृद्धि पर बल देती थीं, जबकि जो बाद की योजनाएं थीं उसमें दीर्घकालिक लक्ष्य जैसे आत्मनिर्भरता की प्राप्ति, पूर्ण रोजगार, गरीबी निवारण, सतत विकास और समावेशी विकास पे विशेष बल दिया गया था। तो दोस्तों ये था हमारा पहला प्रश्न जो तृतीय सामान्य अध्ययन तृतीय प्रश्न पत्र का था कि भारत में आर्थिक आयोजन के उद्देश्य या आर्थिक नियोजन के उद्देश्य क्या हैं और इसकी उपलब्धियां क्या हैं। तो आप इसको 125 शब्द या 200 शब्दों के कोई प्रश्न आता है तो उसके उत्तर के रूप में इसको लिख सकते हैं। इसका pdf भी आप डाउनलोड कर सकते हैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए लिंक के आधार पर, वहाँ पे क्लिक करके आप इसका pdf download कर लीजिएगा। आगे मेंस के लिए हम कुछ और प्रश्न भी शामिल करेंगे। वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। नमस्कार।